दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है वेलकम टू महेशकाड़ी मी यूट्यूब चैनल आप सभी को नमस्कार किंद्री विद्याले संगठन के वीएस के आपके एक्जाम की डेट आ चुकी है और ऐसे में यहाँ पर हम के वीएस पीर्टी 2016 में आपके क्वेशन पे इसके लबा एक और चीज़ हम आपको बता दें अगर आप चाहते हैं 2011, 2013, 2015, 2016, 2017 और 18 इन सभी डिवरेशन में के वीएस पीर्टी के पेपर सॉल्यूशन हम आपको करवाएं तो कॉमेंट सेक्शन में एक कॉमेंट जरूर करिएगा चलिए शुरू करते हैं हिंदी के सवालो यानि के पूरा का पूरा देश, अपलाड़ेट मतब होता है प्रसंशा करना दे करेज यानि साहस को किसके आम फोर्से के साहस को हम आपको बता दे हूल दी कंट्री अपलाड़ेड यहाँ पर अगर हम इस क्वेशन को लेकर के बात करें तो जो डिटर्माइनर की बात होती ह या फिर अगर हम definite article के बात करें definite article काउन से होते हैं the, indefinite की बात की जाए तो a और n को आप indefinite article में रखते हो यहाँ पर जो the का प्रियोग होगा वो whole से पहले होगा कुछ इस तरीके से इन्होंने हाँ पर explanation दिया हुआ है इसे नवरी question का explanation आपको मिलेगा यह कहते हैं whole the के स्थान पर the whole का प्रियोग होगा क्योंकि definite article the का प्रियोग determiner के रूप में वाके के शुरुवात में होती है किसके रूप में? determiner के रूप में तो जो correct sentence आपका हो जाएगा the whole country applauded the courage of the armed forces next question में आप से पूछे हैं कहते हैं the custom the custom has been prevalent in India since immemorial time कहने का मतलब है custom रिती रिवास जो हमारे हैं वो पहले से ही चले आ रहे हैं आप एक चीज़ देखें कि आपने पढ़ा होगा कि निश्चित समय के लिए for the definite time निश्चित समय के लिए we use since और वही indefinite time जब होता है यानि indefinite है तो आईसे में since की जगे किसका प्रियोग करेंगे for का प्रियोग करेंगे यानि जो आपका answer हो जाएगा वो D option हो जाएगा बिल्कुल वही चीज़ यहां पर explanation में आपको बताई हुई है जो आप यहां पसे पढ़ पा रहे होगे एक अकले question पर आपको लेकर के चलते हैं थर्ड question में आपसे कह रहे है the climate of Pune is more pleasant than Delhi यानि कि जो पुने का climate है वो बहुत ही अच्छा है pleasant है दिल्ली के मुकाबले यहां पर हम आपको बता दे climate जलवाईव को लेकर के बात की हुई है जब हम दो cities को compare करते हैं ध्यान रखेगा जब दोनों शहरों के बीच की बात हो तब ऐसे में आप वहाँ पर than का use करते हैं बहुत अच्छे से ध्यान से सुनिएगा तब आप than का use करेंगे लेकिन यहाँ पर दोनों cities के climate atmosphere को लेकर के बात की गई है और इस case में यहाँ पर than that of का प्रियोग होगा किसका होगा than की जगह than that of का प्रियोग होगा जो यहाँ पर examination में आपके लिए दिया हुआ है आगे लेकर करके आपको चलते हैं correct sentence भी बता दिया 4 and 5 number question में कहते हैं each group of words choose the one can be substitute for the given definition यहाँ पर इन्होंने कहा one word प्रकार का आपने पढ़ा होगा one word substitution introductory part of a literary work किसी भी साहित्यक कारिका जो introductory part होता है उसे हम किस नाम से जानते हैं क्या उसे हम introduction बोलते हैं क्या preface बोलते हैं यहाँ पर preliminary लिखा हुआ है और prologue लिखा हुआ है preface का क्या मतलब होता है आमुख प्रस्तावना बात कर लेते हैं preamble को हम लोग क्या बोलते हैं आमुख ही आप रस्तावना क्या बोलते हैं आमुख ही आप रस्तावना तो जब हम इस four number question की बात करते हैं तो जरह गवर करिएगा डी option में प्रोलॉग आपका option देखने को मिलेगा प्रोलॉग का मतलब रस्तावना होता है preamble का मतलब रस्तावना होता है वहीं introduction का मतलब परिचय preface का मतलब भूमिका और यहाँ पर preliminary का मतलब होता है प्रारंबिक उमीद करते हैं यहाँ पर सभी questions आपसे भी options का आपको मतलब भी समझ में आगे होंगे answer के साथ में एक अगली question पर आपको ले करके चलते हैं इन्होंने बुरा one word में आपसे question पूछ रहे हैं आप person who abstrains completely from alcoholic drink मतलब alcoholic drink से पूरी तरीके से abstrains मतलब दूर रहना उसे हम वेक word में क्या बोलेंगे ascetic करके लिखा हुआ है आपर abstrainer लिखा हुआ है tea totaler लिखा हुआ है और saint बोला हुआ है इसे हम tea totaler बोलते हैं tea totaler को हिंदी में क्या कहते हैं महात्यागी आप option में देख पा रहे होंगे answer आपका c होगा महात्यागी एक अगले question पर माफी चाहेंगे यहाँ तब तक आप इसका मतलब भी जान लीजिए ascetic का मतलब तपस्वी होता है abstrainer का मतलब होता है परहेजगार और saint का मतलब होता है संत six or seven number question में आपसे क्या कह रहे हैं group of words which follow each opposite in meaning आपसे यहाँ पर opposite पूछा हुआ है यानि का अंटॉनिम्स के बात की हुई है और question आपके screen पर है religion teaches us not to run after the transient pleasure of the world हमें religion यह धर्म पढ़ाता है हमें यह बताता है not to run after किसके बाद नहीं transient pleasure यानि कि इस transient pleasure के बाद हमें नहीं दोड़ना है नहीं जाना है इस दुनिया के या इस दुनिया में जो भी चीज़े है तो आखिर इस transient या transient का opposite हमें क्या देखने को मिलेगा unethical, permanent, sinful और unnatural लिखा हुआ है हम आपको बता दे transient pleasure होता है जो एक momentary प्रकार का होता है momentary का मतलब छड़िक होता है वहीं permanent इसका जो है वो क्या हो जाएगा opposite हो जाएगा जो आपका correct answer यहां से देखने को मिलेगा वो भी हो जाएगा इसमें unethical का मतलब unethic होता है sinful का मतलब होता है पापी unnatural का मतलब होता है 7 number question में क्या कहते हैं आप से there has always been a feeling of rancor between the two leaders यहाँ पर there has always been a feeling उनके बीच में हमेशा एक feeling एक भाव रहता है दो नेताओं के बीच में कैसा भाव rancor का अब यह आपको बताना है क्या कि rancor का आपका opposite जो है आपको क्या देखने को मिलेगा क्या यह शत्रता होता है इसका मतलब जब हम यहाँ से बात करते है rancor को ले करके तो यह इसका मतलब होता है शत्रता इसका just opposite आपका friendliness हो जाएगा यानि option number D suspicion का मतलब होता है संदेह competition का प्रतियोगिता है और rivalry का मतलब होता है विरूधिया प्रतिश्पर्धा आठो नौ नंबर question में आप से कहे है choose the one which best express its meaning यहाँ पर आपको idiom और phrases के questions है तो a red later day का क्या मतलब होता है आपने जबाहरलाल नहरू जी के बारे में सुना होगा या जब भारत आजाद हुआ था 15 अगस 1947 को तो क्या वो खोशी का दिन था a happy day तो a red later day का मतलब होता है a day memorable for some joyful event जो first option लिखा हुआ है वही आपका answer हो जाएगा तो इसे हम महतुपूरड दिन बोलते हैं idiom यानि कि जो red later day है उसका मतलब क्या हो जाएगा a day memorable for some joyful event आगे आपको लिए करके चलते हैं अगे लिए question पर इन्हों रिखा to show the white feeder क्या to show the white feeder कहते हैं दिखा दिए ना तुम अपना रूप बिल्कुल वैसे ही to show the white feeder to act gracefully to assume airs करके लिखा है to be fashionable to show signs of cowardice जानि कि कायरता का sign या चिन दिखाना उसी को बोलते हैं to show the white feeder आपका जो option हो जाएगा यहां से वो answer D हो जाएगा एक अगली question पर ले करके चलते हैं 1011 में 1011 में आपको क्या करना है fill in the blanks दिया हुआ है उसे आपको fill करना है और यहां पर जो question है वो आपसे क्या पूछा है he never takes sides वो कभी भी किसी का side नहीं लेता and always remains जो किसी का side नहीं लेता वो हमेशा क्या रहता है कैसे रहता impartial impartial आप किसी पक्ष को ले करके काम कर रहे हो impartial मतलब आप किसी भी पक्ष को ले करके नहीं काम कर रहे हो यानि कि निस्पक्ष तरीके से काम कर रहे हो तो 10 number question में हमारा answer क्या हो जाएगा फिलिंदी ब्लैंक्स में देखे पूछें, he is generally afraid of, afraid as he lives in the world of, वो अक्सर डरता है, वो अक्सर डरा हुआ रहता है क्योंकि वो किस दुनिया में रह रहा है, hallucination, illusions, illusions, conclusions, illusion मतलब होता है भ्रम की दुनिया में, ध्यान से समझेगा जो option number C लिखा हुआ है, उसका मतलब होता है भ्र चल की दुनिया में बिलको सही है, तो वो चल या भ्रम की दुनिया में रहता है, इसलिए वो अक्सर डरा हुआ रहता है, बाके options की बात करें है, hallucination का मतलब होता है, माया, illusions का मतलब संकेतिया इशारा होता है, conclusions का मतलब जो है, वो क्या होता है, निशकर्स, 12 और 13 number question की बात क express, यानि कि synonym की बात की है, किसकी बात की, synonym की, the film began with an eerie scene, डबल ए आर आई ए, आखिर इस eerie का मतलब क्या होता है, जब तक आप अर्थ नहीं समझोगे, आप इसका synonym, यानि कि जब हम परियावाची की बात करते हैं, वो भी आप find out करने में असमर्थ होगे, strange का मतलब होता है, भायानक, synonym का क्या होगा, dangerous होगा, जिसे हम खतरनाक बोल देते हैं, तो आपका option जो है, यहां से B हो जाएगा, बाकि thrilling को आप romance कारी कह देते हूँ, देखे, एक शब्द यहां पर लिखा हुआ है, आगे आपको ले करके चलते हैं, war is not the only inevitable means to decide a long standing dispute, कि वल, यही एक inevitable mean नहीं है, मतलब, inevitable का क्या मतलब होता है, किसी भी long standing dispute को खत्म करने के लिए, अगर हम युद्ध की बात करते हैं, तो inevitable का मतलब क्या होता है, improbable, indefinite, unavoidable, एक unavoidable शब्द लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है, आपरिहारिया, तो इसका जो synonym होगा, वो क्या होगा, inevitable, य से हम आनिवारि बोल देते हैं, आनिवारि का ही समानार्थी, जब हम बात करते हैं, तो आपरिहार हो जाता है, यहाँ पर improbable का मतलब होता है, असंभो, indefinite का मतलब अनिश्चित होता है, और यहाँ पर imminent का मतलब आसन या निकट, आगे आपको ले करके चलते हैं, 14 और 15 नं स्पैलिंग यह होती है, पी-ए-टी-ए-ची-टी-आ-ई-सी, तो कहीं आपको मिला, बिल्कुल पहले आप्शन में यही आपको मिला हुआ है, और pathetic का क्या मतलब होता है, दाइनिये, पी-ए-टी-ए-ची-टी-आ-ई-सी, एक अगले क्वेशन में डिसीव बूला हुआ है, जैसे आप रिसीव लिखते हो, र-E-C-E-I-V-E, क्या लिखते हो आप जैसे यहाँ पर रिसीव लिख रहे होती हो, बिल्कुल यह से ही यहाँ पर यह मेजर करता है, जब हम बात करते हैं, इस क्वेशन को लेकर के 15 नंबर क्वेशन, तो डिसीव यहाँ पर दिया हुआ है, इस क्वेशन के अगर हम बात करते हैं, तो आपका 15 का अंसर जो है वो भी देखने को मेलेगा, अगले सवाल की तरफ हम आपको लेकर के चलते हैं, 16 नंबर क्वेशन, तो 15 आपके इंगलिश के क्वेशन हो गए, 16 नंबर के अगर हम बात करें, तो यहाँ पर हिंदी के सवाल प्रत्याहार E, O, real, re के बाद गोई आसामान सवर आये तो E काया, U का वा, R का रा तल, R का ला हो जाता है तो यहाँ पर सू प्लस आगतम क्या हो जाएगा सू आगतम हो जाएगा ऐसे पर या फिर सू आगत की बात करें तो सू प्लस आगत हो जाएगा तो आपका जो सही जवाब होगा वो यहां से क्या होगा तीसरा माफिश जाएंगे लास्ट वाला है ठीक है तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे बाकी चीज़े यहां पर इनुरे अच्छे से बताई हुई है कुछ और एक्जांपल भी दिया है जैसे मधवाले का दिया हुआ है मधुपलासाले जहां पर आप देख पा रहोंगे प्रतिक कुप्रति प्लस एक करके हम बोल देते है बहुत बढ़ी हास एक्स्प्लेनेशन दिया है जैसे आप अच्छी तरीके से जरूर पढ़िए समझे मदोनमत का क्या मतलब होता है मद में उनमत होना तो यहाँ पर मदोनमत मत प्लस उनमत कहीं ऐसा तो नहीं मत से संबंदित है यह आपका इनमें से कौन सा समास आपको देखने को मिलेगा तो समास की बात करते हैं ततपुरु समास के च्छैबेद होते हैं में हम जब बात करते हैं करता नियार कर्म को करड रीत से ज हम संप्रदान को के लिए अपादान से मान हौण करड रीत 0 करण ततपुरुस समास में हम क्या करते हैं मद से उनमत यानि कि करण ततपुरुस समास होगा क्योंकि से यहाँ पर विवक्ती चिन्ध जो है वो हमें देखने को मिलता है यहाँ पर अच्छी तरीकिसे आपको यह बात समझ में आ गई होगी तो आंसर आपका क्या हो जाएगा तत्पुर समास शोक आकुल में जैसे शोक से आकुल कुछ और उधारण दे दिये हैं रिखांकित मत्तब रिखास यांकित तो इनमें भी करना आपको देखने को मिलेगा कहते हैं आवश्यक्ता से अधिक धन संचय करना कहते हैं हमें आवश्यक्ता से अधिक धन संचय नहीं करना चाहिए यानि हमें क्या करना चाहिए आप परिग्रह होता है जिबकि अधिक धन संचय करना परिग्रह होता है क्या होता है परिग्रह होता है तो आपका आंसर जो है यहां से क्या हो जाएगा परिग्रह हो जाएगा इंद्रिय निग्रह क्या होता है कि इंद्रियों को वश में करने के क्रिया संग्रह का मतलब होता है कत्र करने के क्रिया या भाव आगे आपको लिकर के चलते हैं 20 नंबर question पर अशुर्द धुवरतनी का विकल्प चुनिये अशुर्द धुवरतनी का विकल्प वैदेही, उज्जवल, स्वयंबर और परिक्षा तो जो हम उज्जो लिखते हैं वो आधा जा आधा जा वा और ला इस तरीके से लिखते हैं तो आपका सही जवाब यहां से क्या हो जाएगा बी हो जाएगा करेक्ट आंसर बी है आगे आपको लेकर करके चलते हैं राधा ने खाना पकाया इस वाकि में कौन सा काल है उसे चुनिए राधा ने खाना पकाया सामान्य भूत काल आपसे बोला हूँ है सामान्य भूत काल नहीं सामान्य भूत है यह आपका अपूरड भूत है यहाँ पर पूरड भूत है या फिर संदिक्द भूत होगा तो आपन जिससे भूत काल की क्रिया के विशेश समय का ग्यान हमें देखने को ना मिले ध्यान दीजिएगा तो यहां पर क्रिया के विशेश समय का ग्यान काम कब किया गया खाना कब पकाया गया हमें नहीं पता और इस सेंस में हमारा जो है वो सामाने भूत काल हमें देखने को मिलेगा आगे चलते हैं जैसे यहाँ पर कुछ और एक्जाम्पल दिये हैं जैसे सोहन आया, कब आया नहीं पता, मीन आ गई, कब गई, नहीं पता आगे आपको लेकर के चलते हैं 22 नंबर क्वेशन में कहते हैं बिल्ली छत पर बैठी है इसमें आपसे कारक पूछा हुआ है, संबूधन कारक है, करता कारक है, अपादान कारक है, अधिकरण कारक है तो आप कहते हो कि पेंड से पत्ते गिरते हैं, हिमाले गंगा से निकलती है, बिल्ली छत पर बैठी है तो गंगा से निकलती है पेंड से पत्ते गिरते है तो आपादान वाले की बात हो गई यहाँ पर कहते हैं मे पर अधिकरण मे मान अगर आपको याद हूँ कहते हो मे पर अधिकरण मे मान ये पंक्तियां हैं कुछ जो आपको पता होनी चाहिए तो आप में और पर जो बहचान चिन है वो अधिकरण कारक के हैं तो आपका सही जवाब यहां से क्या हो जाएगा अधिकरण कारक कुछ और बात यहां पर बोली हुई है किरिया या आधार को सूचित करने वाले संग्या या सर्वनाम के सुर्वूप को हम अधिकरण कारक कहते हैं जैसे दुकान पर कोई नहीं था तो यहां पर क्या हो जाएगा अधिकरण दो निर्देश्ट अक्षरों के पास-पास आने के कारण उनके मेल से जो विकार होता है तो आपने देखा सू प्लस आगतम अभी मैंने बताया सू प्लस आगत महा प्लस इस महेश होता है आपका आपने देखा गोड़ संधी आपको मिली तो आपने देखा जब हम सू प्लस आगत की बात करते हैं सू तो एक ये वर्ड हो गया और एक ये हो गया इनहीं में परिवर्तन हुआ क्या अक्षरों में परिवर्तन हुआ बिलकुल हुआ और ये क्या कहलाता है ये आपका संधी कहलाता है संधी का मतलब ही होता है जोड संधी के तीन प्रकार होते हैं स्वर संधी वेंजन संधी विस चुडिया उड़ रही है चुडिया काम ही उड़ना यहां पर अकर्मक क्रिया परकार का यानि थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं कहते हैं इस वाक्य में उड़ रही अकर्मक क्रिया है जिन क्रियाओं का व्यापार और फल करता पर हो वैं अकर्मक कहलाते हैं कहते हैं आकर्मक जहां कर्म नहीं होता है साकर्मक मतलब कर्म होता है जैसे चडिया उड़ रही है इस वाकि में चडिया जो है करता है और उड़ने का कार्य उसी के द्वारा पूरा हो रहा है तो उड़ रही क्या हो जाएगा कर्मक क्रिया के रूपे हमें देखने को मिलेगा 25 में आपसे क्या कहते है पहाड का इन में से कौंसा परियावाची आपका नहीं होगा शायल का मतलब परबत पत्थर शायल का मतलब पत्थर होता है पत्थर हो सही पहाड बनता है यानि ये होगा आचल मतलब जो चलेना जो इस्थिर है पहाड बिल्कुल सही है ये भी होगा आपसे कहते भूधर यानि कि प्रत्वी पर जो धरा हुआ है जो रखा हुआ है वो भी होगा बात आती है कि आखिर शैल्जा का क्या मतलब है आपसे पूछा इन में से कौन सा नहीं है तो आपका correct answer पहला होगा और शैल्जा का मतलब पारवती होता है देखेगा यहाँ पर answer आपका दिया हुआ है गमार में प्रियुक्त प्रत्य आपसे पूछे हैं कि इन में से कौन सा होगा आप है जैसे उधार हम बोले है न गमार हमने बोला तो आप दिया है यहाँ पर यह है आर है आपसे अनिये दिया हुआ है गमार में आर प्रत्य आपको देखने को मिलेगा जैसे हमने बोला दुधार लुहार कुमार सुनार उधार इन सभी में आपको जो है आर प्रत्य देखने को मिलेगा प्रत्य किसे कहते हैं तो कहते हैं शब्दों के बाद जो अक्षर या समुह लगाया जाता है उसे प्रत्य कहते हैं शब्द के आर्थ में ये परिवर्तन कर देते हैं प्रत्य जो है वो आपके दो प्रकार के होते हैं करत प्रत्य और तध्यत प्रत्य विखल्प को चाटी है जिसमें केवल विशीशन श्रब्द हमें देखने को मिले केवल विशीशन श्रब्द किसमी होगा भाई गोरा है पतला है वह वह नहीं है वह सर्वनाम में हो गया हटा इसको यहां से सुक्ष मभारत यमुना काला उंचा सुंदर देखे काला है उंचा सुंदर है भैस काली है रमेश काला है महेश काला है आप ऐसे बोले तो महेश क्या है काला है काला क्या है महेश की विशेस्ता है उंचा उंची की बात करे परबत उंचा परबत की विशेस्ता उचाई, सुन्दर लड़की, लड़की की विशेश ता कि वो सुन्दर है, तो option number C हो जाएगा यहां से, आगे आपको लेकर के चलते हैं, यहां पर आपसे कहते हैं कि इन में से इस्त्री लिंग शब्द का चयन करिये, कहते हैं भगदर मच गई, आप कभी-कभी वाकि प्रिय तार्थक क्या होगा, आपत्ती करना, तो अनापत्ती करना हो जाएगा, पहला जवाब हो जाएगा, यहां से क्या हो जाएगा, अनापत्ती करना, ठीक है, यहां पर एक 30 number question में आप से पूछे हैं, कि उच्जैनी में काउन सा उपसर्ग आपको देखने को मिलेगा, उच्ज पहनी में आखिर संधी कौन सी है, यह आप बताएंगे comment section में, बाके question paper जो अभी मैंने आपको बताया है, 2011, 2013, 15, 16, 17, 18, अगर आपको solution चाहिए, पूरी तरीके से 18 तो हम solve कर ली करवा चुके हैं, तो आप comment section में जरूर लिखेगा, एक सवाल मैंने पूछा है, कितने में जरूर खेगा, यह उजा है, जरूर लिखेगा.